जय माता की दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में बात करूंगे दोस्तों आकर्षण के उस मंत्र के बारे में जिसके प्रयोग करने से आकर्षित होगा धन, वैभव, लक्ष्मी और आपकी खूबसूरती भी, आपके अंदर का अट्रैक्शन भी बढ़ेगा, जिससे आप जो चाहेंगे वो होगा। क्या आपका प्यार आपसे दूर चला गया है? आपकी बातें वो सुनता ही नहीं, आपके संबंधों में हो गई है बहुत सारी समस्याएं, आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि अपने संबंधों को कैसे ठीक करें। दोस्तों शुक्र आपके संबंधों को मजबूत करने के देवता हैं, आप में अट्रैक्शन, आप में कॉन्फिडेंस बढ़ाने के देवता हैं, आपका प्यार लग्जरियस लाइफ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अगर शुक्र होंगे मजबूत तो आपके जीवन में इस तरह की कोई कमी नहीं होगी, अबंडेंस की कोई कमी नहीं होगी। प्यार बढ़ेगा, रिलेशनशिप में प्यार बढ़ेगा, पति पत्नी है एक दूसरे के साथ आपका संबंध गहरा होता चाहे चला जाए। आपका अगर आपकी आर्थिक स्थिति कमजोर हो गई है, लोन बढ़ गया है, पैसों की तंगी रहती है, हमेशा जिस कार्य में हाथ लगाते हैं तो सोना मिट्टी बन जाता है, यानी लक्ष्मी आपसे रूठ गई है, आती नहीं आपके करीब, कीजिए ये उपाय, आपका आकर्षण भी बढ़ेगा, आपके घर में लक्ष्मी का वास होगा, आप लक्ष्मी को अट्रैक्ट कर पाएंगे। आप अपने Love लाइफ को अच्छा कर सकते हैं, अपने पार्टनर को अपने लिए बेचैन कर सकते हैं, हर सांस में वो आपका ही नाम लेगा, हमेशा आपको याद करेगा। उसने अगर आपको ब्लॉक कर दिया है तो UNblock करेगा और आपके लिए हमेशा उसके दिल में अट्रैक्शन, प्यार बना रहेगा। प्यार तभी आपका जीवन भर बना रहेगा जब एक दूसरे के प्रति आपका प्रेम बढ़ता रहेगा और इसके लिए ये क्रिया, ये उपाय बहुत कारगर है। आकर्षण का ये मंत्र दोस्तों माता लक्ष्मी को भी प्रसन्न करता है और शुक्र को भी आपके बैलेंस करता है। इतना ही नहीं है, माता लक्ष्मी की कृपा अगर आप पर होती है तो संबंधी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, रिलेशनशिप में कोई भी समस्या हो वो ठीक हो जाता है, अट्रैक्शन, कॉन्फिडेंस बढ़ता है। तो जीवन में जो चीज़ें आप चाहते हैं वो चीज़ें बहुत जल्दी अट्रैक्ट होने लगता है। कैसे करना है वो सारी बातें इसी वीडियो में बताऊंगी, इसीलिए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। आगे बढ़ने के पहले दोस्तों जय माता के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई भी उपाय तभी फलित होता है जब ईश्वर का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है और आपके गुरु का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। आगे बढ़ने के पहले मैं कौन, मैं आपकी एस्ट्रोलॉजर टैरो रीडर आपके लाती हूँ छोटे छोटे उपाय, ऐसे तरीके जो आपके जीवन में बढ़ती है बड़ी बड़ी खुशियाँ, वो चीज़ वहां तक लेकर जाने का प्रयास करती हूँ जहां आपका जीवन सुखमय, प्रेममय और समृद्धिमय हो जाए। जानकारियां अगर आपको पसंद है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि ऐसी जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंचे। Friday Upay For Money, for Love, for abundance, for attraction, सभी चीजों में काम करता है। करना क्या है ये आपको बताती हूँ। शुक्रवार के दिन संध्या बेला जब सूर्यास्त हो जाए, अंधेरा होने लगे, तब इस क्रिया को करना है। अपने ही पूजा रूम में लाल रंग के आसन को बिछाकर बैठ जाएं, स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण कर लें। कोशिश करें गुलाबी, लाल या फिर क्रीम कलर के वस्त्र धारण करें और आसन बिछा के बैठ जाएं। माता माता लक्ष्मी की एक तस्वीर सामने बाजोट बिछाकर स्थापित करें, उन्हें अर्पित करें लाल गुलाब, गुड़हल का फूल, फूल कौड़ी और कमल गट्टे के बीज। खीर बनाकर उन्हें अर्पित करें। आप चाहें तो मखाने का भी खीर बना सकते हैं या चावल का भी खीर बनाकर उन्हें अर्पित कर सकते हैं। धूप दीप नैवेद्य करने के बाद भी अगर खीर अवेलेबल नहीं हो पा रहा है, आप नहीं बना पा रहे हैं, तो मिठाई, सफ़ेद मिठाई यानी दूध की बनी मिठाई भी आप माता को अर्पित कर सकते हैं। हाथ जोड़कर माता से प्रार्थना करें, अपनी जो इच्छा है उसे बोले। घी का दिया जलाना ना भूले, सामने एक घी का दिया जला ले और सामने ही एक ग्लास पानी भरकर रख ले। जल का बहुत बड़ा महत्व होता है दोस्तों। आप जल, ये जल जो आप रखेंगे सामने, उसे आपको पीना है, इसलिए जितना पीना है उतना ही जल आप सामने में रखें और उसे सामने रखकर आपको इस माता की स्तुति को गाना है। ये संस्कृत में है दोस्तों, माता लक्ष्मी की स्तुति है। लक्ष्मी स्तुति, माँ lakshmi stuthi जो है उसे आपको वहां पर गाना है। किसी भी पूजा भंडार में महालक्ष्मी स्तुति आपको पुस्तक के रूप में मिल जाएगी और उस उसे आप लेकर घर आ जाएं। पुस्तक को अक्षत और सिंदूर से पूजा करें और उसके बाद उसे खोलकर पूरा स्तुति आपको पढ़ना है। स्तुति के खत्म हो जाने के बाद आप माता का ध्यान करेंगे, उन्हें धन्यवाद करेंगे कि आज आप उनकी स्तुति कर पाए। और जल आपने रखा था ग्लास में, उसे पूजा के संपन्न होने के बाद धीरे-धीरे पी जाएं। जिस भावना के साथ उस जल को आप पिएंगे, मनी के लिए, Love के लिए, रिलेशनशिप के लिए, वो भावना आपके अंदर भरती जाएगी और धीरे-धीरे उस चीज़ को अट्रैक्ट कर कर आप तक लाएगी। ऐसे तो एक शुक्रवार करने के बाद ही आपको फायदा नजर आने लगेगा, लेकिन आपको ये करना है नौ शुक्रवार, हर शुक्रवार करना है। अगर किसी महिलाएं कर रही हैं और किसी शुक्रवार को वो नहीं कर पाती पीरियड्स की वजह से, तो पीरियड्स में से नहीं करना है, शुक्रवार को स्किप कर देंगे। इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, इस दिन सात्विक भोजन करें, मांस मदिरा का प्रयोग ना करें और उसके बाद ही इस मंत्र का प्रयोग करें। बहुत दोस्तों, इसे करने के बाद माता लक्ष्मी ज़रूर प्रसन्न होती हैं, आपका आपके लिए धन का द्वार खोलती हैं, प्यार का द्वार खोलती हैं, आपके जीवन में धन वैभव समृद्धि लाती हैं, मान सम्मान संपत्ति लाती हैं। करके देखिए, माता महालक्ष्मी की स्तुति बेहद लाभकारी होती है।
नौ शुक्रवार करने के बाद भी अगर आपकी इच्छा है तो आप इसे आगे जारी रख सकते हैं। दोस्तों, आज की ये जानकारी यहीं तक। आशा करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कमेंट शेयर कर लें। Thank you so much for watching.